Hey guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं बिना दूध और बिना मावा के barfi. बहुत सारे लोग बनाते हैं, बहुत सारे हलवाई भी बनाते हैं और आप सभी को बहुत आसान तरीका इस वीडियो में बताऊंगा। आप घर पे instant barfi बना सकते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक पैन में चीनी चाहिए। तो चीनी आपको कितनी चाहिए? आपने यहाँ पे आधा कप चीनी लेना है। ग्राम में बताऊँ तो ये एक सौ बीस ग्राम है, मतलब एक सौ बीस ग्राम, और इसका आधा आपको पानी डालना है इसके अंदर। तो यहाँ पे साठ एम एल मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब दोनों को अच्छे से उबालना है, थोड़ी देर तक उबालना है, करीब एक से दो मिनट तक। जब आप इसे दो मिनट ऐसे उबालेंगे तो इसमें एक तार जैसा चाशनी के अंदर बनने लग जाएगा। तो पहले आपको एक मिनट या दो मिनट उबालने के बाद इसे ऐसे चेक करना है कि तार चाशनी में बन गया या नहीं। बिल्कुल जब तार जैसा बनने लग जाए तब इसका मतलब हमारी चाशनी रेडी है। आप यहाँ पे देख सकते हो एक तार वाली चाशनी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, एक कप हमें चाहिए मिल्क पाउडर। कोई भी किसी भी ब्रांड का ले सकते हो आप, चाहो तो डेयरी वाइटनर जो आता है आप वो भी ले सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप ले सकते हो। उसके बाद हमें मेल्ट करके इसके अंदर घी डालना है। घी हमें कितना डालना है, जितना भी आपने मिल्क पाउडर लिया है उसका हाफ आपको घी यहाँ पे डालना होगा। मतलब मिल्क पाउडर जो हमारे पास है एक कप है, मतलब कि एक सौ बीस ग्राम है, और एक सौ बीस ग्राम के लिए मैंने यहाँ पे साठ एम एल साठ ग्राम घी डाला है, वो भी मेल्ट करके हल्का सा गुनगुना सा गर्म है। अब हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक हम इसे अच्छे से milk powder के साथ घी को अच्छे से मिक्स ना कर दें। और हाँ, इसे हाथ से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि हाथ से आप इसे अच्छे से चेक भी कर सकते हैं और बिल्कुल अच्छे से ये मिक्स भी हो जाएगा। हाथ से हमें चेक कैसे करना है, ऐसे आप इसको लड्डू जैसे बना के देखें, अगर ये बिल्कुल बाइंडिंग में आ रहा है, बिल्कुल लड्डू जैसा बन रहा है, तो इसका मतलब घी काफ़ी है। आप इतना ही घी डालें और ज़्यादा ना डालें। अगर ऐसे लड्डू जैसे नहीं बन रहे तो थोड़ा घी आप और डाल सकते हैं। तो ये बिल्कुल रेडी है। अब हमें क्या करना है, इस चाशनी के अंदर ये जो मिल्क पाउडर हमने मिक्स किया है घी के अंदर, इसे हमें डालना है। तो ये हम सारा डाल देंगे और इसके बाद हमें इसको फटाफट से चलाना है। गैस का फ्लेम कम रखना है और हाँ, इसे फटाफट से मिक्स करना है। और हाँ, कोई भी गुठली या लम्स वगैरह जो भी इसके अंदर गुठली वगैरह होती है वो नहीं आएगी, क्योंकि इसके अंदर हमने घी मिक्स कर रखा है। अगर आप बिना घी मिक्स किए डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ वगैरह बन जाती हैं, तो इसीलिए आप घी को अच्छे से मिक्स करना ताकि कोई गुठली वगैरह ना बने। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने चाशनी के अंदर मिक्स कर दिया है, कोई गुठली वगैरह नहीं बनी है। थोड़ा सा डालेंगे इसके अंदर इलायची का पाउडर, और हाँ, इसके अंदर बहुत सारे लोग वनीला पाउडर भी डालते हैं इसको वनीला वाला फ्लेवर देने के लिए, तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक मिनट ही सिर्फ पकाना है। एक मिनट के बाद गैस को कर देना है बंद और इसे चेक करना है कि ये बिल्कुल barfi सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है या नहीं। तो चेक कैसे करना है, आपको इसे हल्का सा घुमाना है, ऐसे हल्का सा ठंडा करना है। मतलब ठंडा करने की वैसे ज़रूरत नहीं है, ठंडा करने से पहले चेक कर ले, उसके बाद हमें थोड़ा सा ठंडा करना है। तो चेक करने के लिए अपने फिंगर से थोड़ा सा ऐसे उठाना है बहुत गर्म होता है तो इस वजह से ध्यान से उठाएं। थोड़ा सा आप चम्मच में निकाल सकते हैं ऐसे, और ऐसे अपने फिंगर में गोल गोल घुमा के देखें और आपके फिंगर में, आपके हाथ में अगर ये नहीं चिपक रहा तो इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है barfi सेट होने के लिए। देखिए बिल्कुल नहीं चिपक रहा ना, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। अब हमें इसे ठंडा करना है थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक मिनट तक ऐसे हम चलाएंगे या फिर एक मिनट तक ऐसे पंखे के नीचे रख के हम मिक्स करेंगे तो ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे एक ट्रे चाहिए जिसके अंदर हमने बटर पेपर लगाया है, उसके ऊपर भी हमने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है ताकि आराम से हमारी barfi निकल के आ जाए। उसके बाद ये जो barfi वाला मिक्स है हम इसके ऊपर डाल देंगे और चम्मच से या फिर स्पैचुला से इसको अच्छे से फैला देंगे। जो भी थिकनेस वगैरह आपको चाहिए आप यहाँ पे बना सकते हैं। अगर आपके पास केक वाला जो केक टिन होता है, अगर आपके पास वो है तो उसमें भी आप इसको डाल सकते हो। उसमें थोड़ी सी barfi जो है वो मोटी होगी या फिर थिकनेस के हिसाब से होगी, तो आप उसमें भी डाल के, किसी भी थाली वगैरह में भी डाल के आप इसे सेट कर सकते हैं। तो इसे सेट करने के लिए बस ऐसे ही फैला के हमें दो तीन घंटे के लिए रख देना है। इसके ऊपर से हमने यहाँ पे जैसे हलवाई चांदी का वर्क लगाते हैं, कटे हुए पिस्ता और बादाम डालते हैं इसके ऊपर, वो हम यहाँ पे डाल देते हैं। चांदी का वर्क मैंने ज़्यादा नहीं लगाया, सिर्फ एक पीस लगा दिया है ऐसे ही। अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना लगाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कटे हुए पिस्ता और बादाम यहाँ पे डाल दिया है। अब इसे एक से दो घंटे के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो जब तक barfi सेट हो रही है तब तक आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे लाल रंग का ऐसे सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, इसे दबा के सब्सक्राइब करें और बगल में घंटी को भी दबा के ऑल पे क्लिक कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली वीडियोस मिलती रहे। तो चलिए अब देखते हैं हमारी barfi जो है वो करीब दो घंटे में काफ़ी बढ़िया से सेट हो चुकी है। लेकिन मैंने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम तक यहाँ पे रख दिया था, मैंने सुबह बनाया था और यहाँ पे शाम को कट करने जा रहा हूँ, इसलिए हो सकता है थोड़ी सी ज़्यादा टाइट लग रही है मुझे। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसको बस फटाफट से कट कर लेंगे और जैसे भी पीसेस आपको चाहिए उस हिसाब से आप इसे पीसेस में कट कर सकते हो, जैसे भी आपको पसंद है। तो आप इसे किसी भी नाइफ से कट करेंगे तो ये बहुत आसानी से कट हो जाएगा। अगर आपको barfi थोड़ी सी सॉफ्ट पसंद है तो आप इसे आधे घंटे या फिर एक घंटे के बाद ही कट कर लें। मैंने तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम के लिए रख दिया था, इसलिए थोड़ा सा ये तो ज़्यादा टाइट लग रही थी, तो आप थोड़ा सा एक दो घंटे के लिए रखें। उसके बाद हमारी जो barfi के पीसेस हैं ये बिल्कुल रेडी है। आप यहाँ पे देख ही सकते हो, बहुत ही परफेक्ट और एकदम वाइट कलर का है। और यहाँ पे मैं तोड़ के दिखाऊं तो बिल्कुल परफेक्ट है। आप यहाँ पे देख ही सकते हो जैसे हलवाई की दुकानों पे होती है। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसी और वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें।